नमस्कार दोस्तों, आज की जो वैश्विक परिस्थिति है उसकी सबसे अहम घटना रशिया और यूक्रेन को लेकर जो कन्फ्लिक्ट हो रहा है, जो युद्ध हो रहा है, वो है। रशिया की सेना यूक्रेन के अंदर प्रवेश कर चुकी है और पिछले 48 घंटों से लगभग ये युद्ध चल रहा है और अमेरिका अभी तक यूक्रेन के पक्ष में मोरली छोड़कर फिजिकली नहीं उतरा, या नाटो के सदस्य देश भी या नाटो सेना भी यूक्रेन के हेल्प के लिए नहीं नहीं पहुंची है। आखिर अमेरिका जैसे पावर की क्या मजबूरी रही होगी जो यूक्रेन के हेल्प के लिए इतना सोच रही है, इतना विचार कर रही है और अभी तक यूक्रेन को लेकर अमेरिका ने कोई खास कदम नहीं उठाया है और नहीं नाटो सदस्य देशों ने। निश्चित रूप से पुतिन की जो स्टेटमेंट्स हैं कि अगर हमारे रास्ते में कोई भी देश हस्तक्षेप करेगा तो हम उसके वो हश्र करेंगे कि इतिहास याद रखेगा, इतिहास में ऐसा नहीं हुआ होगा। तो कहीं ना कहीं ऐसा तो नहीं है कि पुतिन ने मन बना लिया है कि फिर से सोवियत संघ की स्थापना कर दिया जाए। अगर कहीं ऐसी बात होगी पुतिन के दिमाग में तो निश्चित रूप से पुतिन सिर्फ यूक्रेन तक ही नहीं रुकने वाले, वो बहुत आगे तक जाएंगे। अगर अमेरिका को कहीं ये सोच रहा होगा कि इस युद्ध को हम हिंद महासागर की तरफ ले जाएंगे, तो रसिया ने स्पष्ट कर दिया है कि ये हिंद महासागर की तरफ नहीं, ये पश्चिम की तरफ जाएगी, ये लपटें पश्चिम की ओर बढ़ेंगी, न कि हिंद महासागर की ओर बढ़ेंगी। देखते हैं क्या होता है। आ, हम ये बात समझने का प्रयास करेंगे कि आखिर पुतिन, आखिर यूक्रेन को अमेरिका या नाटो सदस्य देश हेल्प कर, करने के लिए फिजिकली नहीं पहुंच पा रहे हैं, आखिर इसके पीछे क्या कठिनाई हो सकती है। खासकर अमेरिका को लेके पूरा विश्व उसके तरफ देख रहा था यूक्रेन के मसले पर, लेकिन देखते हैं। आपको जैसा कि आपको साफ स्पष्ट पता चल रहा है कि ये रसिया है, आपको यहाँ आपको स्पष्ट पता चल रहा है कि देखिए ये रसिया का पार्ट है, ये ये जो रसिया का जो पार्ट है आपके सामने जो रशिया का मैप आपको दिखाई दे रहा है और आप साफ देख रहे हैं कि ये यूक्रेन का पार्ट है। इससे पहले भी मैंने एक वीडियो आप लोगों को दिया, ये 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 क्रीमिया है, ये ब्लैक सी है और इस तरीके से आप देख रहे हैं यूक्रेन। और ऊपर से देखिए बेलारूस, बेलारूस की जो यूक्रेन से उत्तर में बेलारूस की बाउंड्री लगी हुई है और अमेरिका के कहीं ना कहीं ये रशिया के कहीं ना कहीं बेलारूस जो है कहीं ना कहीं रसिया के पक्ष में रहता है। तो न्यूज़ में ये भी आ रहा था कि यूक्रेन को दो चार मिसाइलें बेलारूस ने भी दाग दाग दिया है, हालांकि भावनाओं में बह के ऐसा किया होगा। लेकिन पोलैंड पोलैंड यहाँ रसिया के पक्ष में नहीं है, वो अपना ज़मीन देने के लिए, बेस बेस देने के लिए तैयार नहीं है रशिया को। तो अगर ये पूरब की तरफ, पश्चिम की तरफ, अगर रसिया अगर पश्चिम की तरफ बढ़ेगा तो किधर बढ़ेगा? इधर बढ़ेगा। और मैं आपको बता दूं कि ये वो बाउंड्री है, ये ये वो बाउंड्री है जिसके इधर रसिया को नहीं आना था और जिसके इधर नाटो को नहीं आना था। पश्चिम की, पूरब की ओर नाटो को नहीं जाना था और पूरब की ओर पूरब की ओर नाटो को नहीं जाना था और पश्चिम की ओर रसिया को नहीं आना था। रस, <coughs> रसिया का पश्चिमी विस्तार को रोकने के लिए ही नाटो जैसे सैन्य संगठन का निर्माण हुआ था, है ना। साफ उस ट्रीटी का यही मतलब था कि रसिया को पश्चिम विस्तार, पश्चिम की ओर बढ़ने से रोका जाए, है ना। और रसिया भी हमेशा से ये चाहता है कि नाटो पूर्वी यूरोप में ज़्यादा इंटरेस्ट ना लें। अब एक बात यहाँ आप देखो दोस्तों कि अगर यूक्रेन बार बार कह रहा था कि मैं नाटो का सदस्य बनूंगा, नाटो का सदस्य बनूंगा, नाटो का सदस्य बनूंगा, ब्रिटेन भी कह रहा था कि यूक्रेन चाहे तो नाटो का सदस्य बन सकता है, स्वतंत्र देश है, क्या दिक्कत है इससे रसिया को? भैया दिक्कत है रसिया को। रसिया को दिक्कत यह है कि नाटो अगर नाटो का यूक्रेन सदस्य देश बन जाता है तो सीधे नाटो की बाउंड्री रसिया से लग जाएगी डायरेक्ट। तो अगर रसिया से डायरेक्ट नाटो की बाउंड्री लग जाएगी तो निश्चित रूप से नाटो का अपना पूर्वी विस्तार तो रोकना था ना। अगर रसिया पश्चिमी विस्तार रोक रहा था तो नाटो अपने पूर्वी विस्तार को रोके, निश्चित रूप से ऐसा होने नहीं देगा। अब रसिया आगे बढ़ चुका है तो उसकी डगर कहाँ थमेगी, ये अभी भविष्य के गाल में है। देखते हैं कि अमेरिका की क्या मजबूरी है कि वो यूक्रेन के के लिए फिजिकली सपोर्ट में अभी तक नहीं उतर पाया है। सिर्फ मैं मोराली, है ना, मेरी संवेदनाएं उनके साथ है तो मैं आर्थिक प्रतिबंध लगा दूंगा, ऐसी ऐसी कुछ सपोर्ट मिलता रहा है, मिलता रहा है। तो देखते हैं अगले कुछ उस मसले पे डिस्कस करते हैं जिसके लिए जो बाइडन अभी तक हेल्प के लिए अगर नहीं उतर पाए हैं यूक्रेन को लेके। एक बात ध्यान रखिएगा, यूक्रेन की बाउंड्री अमेरिका से नहीं लगती है और नहीं यूक्रेन नाटो का सदस्य देश है। वर्तमान परिस्थिति यही है कि यूक्रेन की बाउंड्री अमेरिका से नहीं लगती और न ही यूक्रेन नाटो सदस्य देश है। तो तकनीकी तौर पे देखें तो इनके पास कोई ग्राउंड नहीं है इन देशों का हेल्प लेने का, ठीक है। हालांकि आप देख ही रहे हैं कि ये अमेरिका का पोजीशन है, यहाँ पे आप अमेरिका का पोजीशन देख रहे हैं, है ना, यूक्रेन यहाँ पे है, कहीं से भी यूक्रेन से बाउंड्री अमेरिका की तो लग-, लगती नहीं है कि ज्योग्राफिकली कोई विशेष इंटरेस्ट यहाँ पे दिखाए अमेरिका इस यूक्रेन को लेके, और ना ही ये नाटो सदस्य देश है और अपने देश को युद्ध में क्यों ढकेलना चाहेगा अमेरिका, वहाँ की जनता की क्या राय है, अमेरिका की जनता की राय क्या है। तो निश्चित रूप से इन विषयों पे समझते हैं, कुछ ना कुछ तो जो बाइडेन की, अ, प्रॉब्लम्स रहे होंगे और क्या प्रॉब्लम्स रहे हैं, अ, देखने का प्रयास करते हैं। तो समझते हैं कि समझते हैं कि जो बाइडेन की ऐसी क्या मजबूरी हो सकती है जो यूक्रेन के हेल्प के लिए फिजिकली नहीं उतर पाए हैं अभी तक, कारण क्या हो सकता है इसके पीछे, एक एक पॉइंट्स पे बात करते हैं, ठीक है। तो पहली बात तो अगर अमेरिका रूस से अगर नहीं लड़ना चाहता है तो इसके पीछे का कारण क्या है। कुछ, अ, यूक्रेन पर रूसी हमले के बाद भी बाइडेन सेना क्यों नहीं भेज रहे हैं, इसकी जो पांच बातें हैं इसको हमको समझना होगा, महत्वपूर्ण पांच बातें हमें समझना होगा, ठीक है। और वो पांच बातें कौन-कौन सी है। पहला जो, अ, इसका इंट्रो है कि रूस द्वारा यूक्रेन पर हमला किए जाने के बाद अमेरिका ने साफ कर दिया है, साफ कर दिया है वह अमेरिकी सैनिकों को लड़ने के लिए यूक्रेन नहीं भेजेगा। अभी तक की यह न्यूज है। जो बाइडेन ने कहा है कि रूसी भले लड़ने को तैयार हो लेकिन अमेरिका लड़ने को तैयार नहीं है। रूस ने तो खुला चैलेंज किया है कि आप जिस तरीके से आइए हम हर परिस्थिति को देख लेंगे, झेल लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, हम सबको मुंह तोड़ जवाब देंगे। तो, अ, रूसी भले लड़ने को तैयार हैं लेकिन अमेरिका लड़ने को तैयार नहीं। इतना ही नहीं, बाइडेन ने यूक्रेन में फंसे अमेरिकी नागरिकों को भी बचाने के लिए सेना नहीं भेजी, भेजने से इनकार कर दिया। जो यूक्रेन में अमेरिकी सेना है, अ, अमेरिकी लोग हैं, उनको भी बचाने के लिए सेना भेजने से इनकार कर रहे हैं जो बाइडेन। लेकिन यूक्रेन रूस मसले पर यूक्रेन के साथ देने वाले अमेरिकी सैनिक क्यों नहीं भेज रहे हैं, क्यों नहीं अमेरिका, अ, इसमें अपना सेना भेज रहा है उनको बचाने के लिए, इस विषय को समझना बहुत महत्वपूर्ण है। तो उसमें कहा जा रहा है कि भैया हम इसलिए नहीं भेज रहे हैं कि इसमें किसी प्रकार का कोई अमेरिकी हित नहीं है। जो भी, अरे कोई भी राष्ट्राध्यक्ष सोचेगा ना कि इतनी बड़ी कोई आप किसी आतंकवादी संगठन को थोड़ी ध्वस्त करने के लिए जा रहे हैं। रूस अपने आप में एक सुपर पावर कंट्री है, है ना, एक बराबर की शक्ति है, एक बरोबर की शक्ति है, तो कैसे हम अचानक से गुड्डा गुड्डी का खेल तो नहीं है कि जाके कूद जाइएगा आप, ठीक है। तो अमेरिका का ऐसा मानना है कि इसमें अमेरिकी सुरक्षा हित नहीं है। अमेरिका माने चाहे नहीं माने, विश्व ऐसा मान रहा है। हम लोग जो समझ पा रहे हैं, एक्सपर्ट जो समझ रहे हैं, वो ये समझ रहे हैं कि अमेरिकी सुरक्षा की जो इसमें हित नहीं होने की वजह से शायद अमेरिका इसमें अपना सेना नहीं भेज रहा है। सबसे पहली बात यही है कि यूक्रेन अमेरिका का पड़ोसी देश नहीं है, यूक्रेन अमेरिका का पड़ोसी देश नहीं है, यूक्रेन में अमेरिका का कोई सैन्य अड्डा नहीं है, कोई सैन्य अड्डा नहीं है, यूक्रेन के पास तेल का भंडार नहीं है, यूक्रेन अमेरिका का प्रमुख ट्रेड पार्टनर नहीं है। इस सब के साथ ही यूक्रेन नाटो का सदस्य नहीं है। हालांकि अब ये देख लीजिए, ये कई कारण आपके सामने स्पष्ट हो गए कि भैया अमेरिका का पड़ोसी देश यूक्रेन नहीं है, फर्स्ट बात। यूक्रेन में अमेरिका का कोई सैन्य अड्डा नहीं है, सेकंड बात। यूक्रेन के पास तेल का भंडार नहीं है, तीसरी बात। यूक्रेन अमेरिका का प्रमुख ट्रेड पार्टनर नहीं है, चौथी बात। और साथ ही यूक्रेन नाटो का सदस्य भी नहीं है। ये पांच कारण अपने आप में महत्वपूर्ण हो जाते हैं कि अमेरिका यहां पे फिजिकली क्यों भाग ले, अपनी सेना को अभी हाल ही से अफगानिस्तान से वो वापस बुलाया है और फिर इतनी बड़ी युद्ध में वो अपनी सेना को कैसे भेजे। निश्चित रूप से जो बाइडेन ये बात सोच रहे होंगे। और जब आप नेक्स्ट बात, नेक्स्ट पॉइंट पे चलें, नेक्स्ट पॉइंट पर चलें कि एक तो ठीक है सुरक्षा हित नहीं है, दूसरी बात वो सोच रहे हैं कि बाइडेन सैन्य हस्तक्षेप नहीं करते। आमतौर पे ऐसा माना जाता है कि बाइडेन सैन्य हस्तक्षेप करने से बचते हैं, बाइडेन सैन्य हस्तक्षेप करने से बचते हैं, आमतौर पे यह माना जाता है। क्या है भैया मामला कि भैया ये क्या एग्जाम्पल, इसके लिए कुछ उदाहरण है कि बाइडेन सैन्य हस्तक्षेप नहीं करते, इसका कोई उदाहरण है? तो उदाहरण साफ है कि अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन सैन्य हस्तक्षेप से बचते हैं क्योंकि 2003 में अमेरिका द्वारा इराक पर आक्रमण किए जाने के बाद वह अमेरिकी सैन्य शक्ति का इस्तेमाल करने को लेकर सावधान रहे हैं। उन्होंने लीबिया और अफगानिस्तान में सैनिकों की बढ़ोतरी का विरोध किया था। तो इनका मतलब हो सकता है कि उनका अपना एक एजेंडा रहा हो कि हर मामले में हम अपना सैन्य हस्तक्षेप नहीं करेंगे। हो सकता है कि ये उनकी आइडियोलॉजी हो, ये भी एक कारण हो सकता है इस बीच में। और निश्चित रूप से अगर रसिया अपना साम्राज्यवादी नीति के अंतर्गत आगे बढ़ेगा तो हो सकता है कि अमेरिका नाटो फिर से मजबूर हो जाए। लेकिन अभी तक अगर नहीं हमला करने का कारण अगर दिखाई देता है तो ये कुछ कारण दिखाई दे रहे हैं। एक्सपर्ट्स का मानना तो यही है, युद्ध नहीं चाहते अमेरिकी लोग। तो वहां के लोगों का क्या मत है इस मसले पे कि अमेरिका का क्या कदम होना चाहिए? तो बीबीसी की एक रिपोर्ट बताती है, एपी नॉर्क, कि एक सर्वे के मुताबिक बहत्तर फीसदी लोग अमेरिका के कहते हैं कि रूस यूक्रेन संघर्ष में अमेरिका को कोई भूमिका नहीं निभानी चाहिए। वहां के बहत्तर फीसदी लोग कह रहे हैं कि अमेरिका को रूस यूक्रेन संघर्ष में कोई भूमिका नहीं निभानी चाहिए या बहुत छोटी भूमिका निभानी चाहिए। अमेरिकी किसी तीसरे देश के कारण रूस जैसे ताकतवर देश के साथ युद्ध नहीं चाहता है। अमेरिकी किसी तीसरे देश के कारण, तीसरे देश कौन? यूक्रेन के कारण वो रूस जैसे देश से, क्योंकि रूस एक ताकतवर देश है, कोई गुड्डा गुड्डी का खेल नहीं है, कोई आतंकवादी संगठन से आप नहीं भिड़ने जा रहे हैं, रूस जैसे ताकतवर देश से युद्ध आप करेंगे, ऐसा ना अमेरिका चाहता है ना अमेरिका के लोग चाहते हैं। महाशक्तियों की लड़ाई है, ये तुरंत महाशक्तियों की लड़ाई में तब्दील हो सकती है बात, इसलिए भी एक कारण बनता है कि अमेरिका शायद फिजिकली हेल्प से पीछे हट रहा हो। जो बाइडन ने हाल ही में कहा था कि ऐसा नहीं है कि हम आतंकवादी संगठन के साथ लड़ने की बात कर रहे हैं। साफ उन्होंने कह दिया, आप अभी जो बात कर रहे हैं ये रूस कोई आतंकवादी संगठन नहीं है, हम दुनिया की सबसे बड़ी सेनाओं में से एक के साथ लड़ने की बात कर रहे हैं। दुनिया की सबसे बड़ी सेनाओं में से एक से लड़ने की बात कर रहे हैं। बहुत गंभीर तरीके से अमेरिका सोच रहा है। ये मसला कोई छोटी मोटी मसला नहीं है, आप रसिया से लड़ने की बात कर रहे हैं जो दुनिया की सबसे बड़ी सेनाओं में से एक है, है ना। यह बहुत मुश्किल स्थिति है और यह जल्द ही बिगड़ सकती है। एक्सपर्ट्स मानते हैं कि बाइडेन का इशारा रूस के परमाणु हथियारों के भंडार के तरफ को लेकर है, यानी कि यह निश्चित रूप से न्यूक्लियर वार में तुरंत तब्दील हो सकता है, ऐसा भी बाइडेन का मानना है या अमेरिका का मानना है। और अगर हम देखें जो अंतिम बात अभी तक एक्सपर्ट्स के अनुसार जो अंतिम बात यह है कि यूक्रेन और अमेरिका के बीच कोई सुरक्षा संधि भी नहीं है। सबसे महत्वपूर्ण बात है कि यूक्रेन मामले को लेकर ऐसी कोई सुरक्षा संधि नहीं है जो अमेरिका को जोखिम उठाने के लिए बाध्य करता हो। यानी कि यूक्रेन और अमेरिका के बीच में ऐसी कोई सुरक्षा संधि नहीं बनी है कि जिसको लेके अमेरिका एकदम बाध्य हो जाए अपनी सेना भेजने के लिए। अमेरिका नाटो देशों की सुरक्षा के लिए जिम्मेदार है, लेकिन यूक्रेन के लिए नहीं है। यूक्रेन तो नाटो का सदस्य भी नहीं है, क्योंकि यूक्रेन नाटो का सदस्य नहीं है। यहां एक बात तो जरूर है कि पुतिन ने लगातार कहा है कि यूक्रेन को नाटो में शामिल न किया जाए, और नाटो ने पुतिन की मांगों से इनकार किया है।
पुतिन कह रहे हैं कि यूक्रेन को नाटो में शामिल मत कीजिए, और नाटो पुतिन की मांग को इनकार कर देते हैं। नाटो कहता है कि यूक्रेन जो है शामिल हो सकता है, शामिल शामिल करवा करवा के शामिलों नहीं हुआ, ना हेल्प किए और विध्वंस की स्थिति में पहुंचा दिया गया यूक्रेन को। निश्चित रूप से इंटरनेशनल डिप्लोमेसी में यूक्रेन अभी फंसता हुआ, उलझता हुआ नजर आ रहा है। नहीं, ना ही वो अमेरिका के साथ कोई रक्षा संधि है, ना ही वो नाटो का सदस्य देश था। उसे पूरी उम्मीद रही होगी कि अमेरिका और नाटो जैसे सदस्य देश उसको हेल्प करेंगे, लेकिन अभी यूक्रेन को किसी भी देश के तरफ से कोई फिजिकल सपोर्ट नहीं मिला है और निश्चित रूप से अभी यूक्रेन की स्थिति बहुत संवेदनशील अवस्था में पहुंच चुका है। ऐसा लगता है कि यूक्रेन पर रसिया का कब्जा बस होने ही वाला है। अभी तक मैं जब तक मैं वीडियो बना रहा हूं तब तक रूसी सेना कीव के चारों तरफ पहुंच चुकी है, ठीक है, यानी राजधानी क्षेत्र के चारों तरफ पहुंच चुकी है। और अब कुछ ही देर में हो सकता है कि पूरे यूक्रेन पे रशिया का कब्जा हो। मैं बार बार दोहरा दूं दोस्तों कि जिस तरह से पुतिन का स्टेटमेंट आया है, है ना, मेरी एक पहली वीडियो भी यूक्रेन और रशिया के कन्फ्लिक्ट को लेके है। जिस तरह से रशिया का स्टेटमेंट आया है, रूस का स्टेटमेंट यानी पुतिन का स्टेटमेंट आया है कि मेरे रास्ते में कोई भी अगर अवरोध बनेगा तो मैं उसका हश्र वो करूंगा कि पूरी इतिहास याद रखेगा, इतिहास में ऐसा नहीं हुआ होगा। तो निश्चित रूप से वो आगे बढ़ते जा रहे हैं। इससे तो ऐसा ही लगता है कि वो यूक्रेन तक ही नहीं रुकेंगे, है ना, मामला बहुत आगे जा सकती है। तो निश्चित रूप से दोस्तों ये वीडियो मैंने इसलिए बनाया ताकि आपको अमेरिका को आप किस रूप में देख रहे थे, अब आप अमेरिका को किस रूप में देखेंगे, इस पॉइंट्स पे विचार करने के बाद निश्चित रूप से आ, मेरे कमेंट बॉक्स में <laughs> ज़रूर भेजिएगा कि कैसा लगा ये वीडियो, ठीक है, क्या आप इस मसले को समझ पाएँ या नहीं, ठीक है, धन्यवाद।